नमस्कार दोस्तों, this is Deepak Chauhan. दोस्तों आज मैं अजित शर्मा का एक डाउट लेके आया हूं। अजित शर्मा ने कुछ समय पहले मुझे कहा था कि सर round, around और surround को समझाइए। उसके साथ साथ में उन्होंने और भी कुछ कहा था। देखिए आपको दिख रहा होगा, नजर आ रहा होगा, उन्होंने मुझे कमेंट किया था जब मैंने एक वीडियो अपलोड किया था कि लगभग के अर्थ में ये वाला वीडियो मैंने अपलोड किया था, अबाउट, around, अप्रोक्सीमेटली, मोस्टली, ये इसको मैं जब एक्सप्लेन कर रहा था तो वहां उनका कमेंट आया था। उन्होंने कहा कि please explain round, around, surround, ये तीन उन्होंने पूछा। उसके अलावा अलोंग, अलोंग विथ ये भी पूछा, as soon as possible and up and upon. तो दोस्तों आज हम लोग केवल around, round और surround ये तीन को पढ़ने वाले हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वीडियो ज्यादा लंबा हो जाए, बोरिंग हो जाए। तो हम लोग ये जो बाकी के जो टॉपिक है हम लोग किसी और वीडियो में हम लोग कवर कर लेंगे। तो ये समझते हैं बहुत ज़्यादा स्पीकिंग में भी यूज़ किया जाता है, ग्रामर में यूज़ किया जाता है, और हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं दोस्तों कि हम लोग around लगाएं या round लगाएं, क्या लगाएं, ये हमें डाउट रहता है। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, विनती करूंगा कि आप मेरे वीडियो में आखिर तक बने रहें। वीडियो देखने के बाद बहुत से लोगों को शेयर करें और चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप अपना डाउट पूछना बंद न करें। तीन दिन के भीतर या एक हफ्ते के भीतर ही मान लेते हैं, तीन दिन तो कई बार हो नहीं पाता, किसी काम में उलझ जाते हैं। जैसे आज करंट ऑफ था तो मैं शूटिंग ले नहीं पाया, अभी ले रहा हूं मैं, करंट आया तो। तो I will try my best within one week I will make your video. तो डाउट पूछना बंद ना करें, उसके सारे डाउट्स जो रहते हैं आप लोग के, मैं उसको एक जगह नोट कर लेता हूं, फिर मैं तैयारी करता हूं कि कैसे वीडियो बनाना। तो चालू करते हैं मिस्टर अजीत शर्मा, और बहुत से लोगों को शेयर करेंगे प्लीज। तो ठीक है दोस्तों, वे बस के इंतजार में बैठे थे, ये हमारा पहला सेंटेंस लिखा हुआ है, आपको नजर आ रहा होगा, आ रहा है नजर ना, थोड़ा इधर कर देता हूं मैं। वे बस के इंतजार में बैठे थे, ठीक है। तो यहां कह रहा है कि they were sitting around waiting for the bus. अब यहां पर around क्यों आ रहा है, सवाल आ गया। तो आप ध्यान दीजिएगा, सिट around एक फ्रेज है, यहां पर around अपने आप में अलग नहीं है, लेकिन सिट around का मतलब होता है किसी के आसपास बैठना, किसी के लिए बैठना, वहां हम लोग कहते हैं सिट around. अगर आप सीट से भी काम चला सकते थे, दे वर सिटिंग यानी वे बैठे थे, यानी उसके आसपास बैठे थे, किसी का वेट करते हुए बैठे थे, तो वहां हम लोग sit around, move around, go around, ये एक फ्रेज बन जाता है। तो वो कह रहा है कि उसके इंतजार में आसपास बैठे हुए थे बस स्टैंड में ताकि बस आए। कहीं आप चारों ओर कहीं पर बैठे रहते तो वहां पर सीट around आप कह सकते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं और बातें क्लियर होगी। मैं around और round और surround ये तीनों बातें बताऊंगा मैं। आगे बढ़ रहे हैं। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, ये बड़ा कॉमन सेंटेंस है। जितने भी टीचर round around को पढ़ाते तो ये वाला सेंटेंस तो बताते ही होंगे लगता है। तो क्या बोल रहा है, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, the earth goes round the sun, the earth goes round the sun. Round यानी होता है चारों ओर। यहां पर गो round, जैसे मैं I am going for round, मैं round के लिए जा रहा हूं।
I am going for round, तुम्हें इस मंदिर के सात चक्कर लगाने पड़ेंगे, तो you will have to go seven rounds of this temple. Go seven round, round है मैंने चक्कर के सेंस में आ रहा है, तो गो राउंड उसके चारों ओर घूमती है, यहां पर यह सेंस आ रहा है। उसने अपनी ड्रेस पर एक गोल चीज पहनी हुई थी, उसने अपनी ड्रेस पर एक गोल चीज पहनी हुई थी, वो गोल गोल थी वो। तो यहां कहा गया है she was wearing a round thing on her dress. यहां पर राउंड का मतलब क्या हो रहा है, गोल हो रहा है, गोल, ठीक है। कोई चीज राउंड रहती तो हम बोलेंगे इसको राउंड। यहां पर गोल का काम कर रहा है, यहां पर किसी वर्ब के साथ नहीं आ रहा, यहां वर्ब के साथ आ रहा था गो राउंड, है ना, यहां भी वर्ब के साथ आ रहा था, देखो सीट around, ठीक है। आगे बढ़ रहे हैं, हम विश्व भर की यात्रा करना चाहते हैं, we want to go a trip around the world. देखिए around द वर्ल्ड आ गया यहां पर, तो ये भी गो अ ट्रिप around, संसार का चारों ओर, संसार के विभिन्न देशों में हम जाना चाहते हैं, हम एक ट्रिप करना चाहते हैं, तो उस सेंस में आ रहा है। around, ये वाला हमारा सेंटेंस क्लियर हो गया। अभी कह रहा है कि around and round also mean in different places and here and there. तो दोस्तों around और round जो है वो हमें डिफरेंट प्लेसेस का भी अर्थ देगा, अलग अलग जगह उसका भी अर्थ देगा, और दूसरा क्या अर्थ देगा, यहां वहां का भी अर्थ देगा। हमें कहना है कि वो यहां वहां बैठे हुए थे, तो दे वर सिटिंग around आप कह सकते हैं, ठीक है। देखिए अब यहां मैं आपको तो इसको ऊपर कर देता हूं, मैं आपको बताता हूं कि इसका एक सेंटेंस उन्होंने क्या बताया, क्या बोल रहा है वो, around और round also mean different places and here and there, ये मीनिंग दे रहा है वो। तो ये लिखा मैं कार्यालय में ही था, इधर उधर या आसपास, मैं कार्यालय में ही था। कार्यालय में मतलब कोई जरूरी नहीं कि वो केबिन के अंदर घुस के बैठा होगा, काउंटर के पास होगा, कहीं ना कहीं था वो कार्यालय में, आसपास था वो। तो क्या बोल रहा है, I was around in the office. I was around the office का मतलब है कि मैं ऑफिस के आसपास था, चारों ओर में कहीं ना कहीं था मैं, एक जगह पर था मैं। तो यहां पर वो अर्थ में आ रहा है, तो इधर उधर या आसपास के अर्थ में आ रहा है, ठीक है, यस। अब आगे देखते हैं, round in different part of speech. अब जो राउंड जो है, जो कभी गोल अर्थ देता है, कभी कुछ अर्थ देता है, तो ये अलग अलग पार्ट ऑफ स्पीच में क्या काम कर रहा है, क्या नाउन का काम कर रहा है, क्या एडजेक्टिव का काम कर रहा है, क्या वर्ब का काम कर रहा है, ये मैं आपको बताने वाला हूं। तो देखिए मैं एक और चक्कर लगाऊंगा, ये कह रहा है, ये संज्ञा यानी नाउन का काम कर रहा है। I will take another round, यहां पर जो राउंड है वो नाउन का काम कर रहा है। जैसे मुझे कहना है कि यहां एक पेन है, दिस इज अ पेन, अब ये पेन यहां रखी हुई है। नाउन क्या होता है? Noun is, noun is the name of any person, place और thing. Noun is the name of any person, place और थिंग। नाउन किसी का नाम है, किसी व्यक्ति का, किसी जगह का, किसी चीज का। तो एक पेन एक चीज हुई, तो this is a pen, pen एक नाउन है। अब मैं बोलूं पेन सफेद है, तो सफेद इसकी क्वालिटी बता रहा है, तो the pen is white, white हो गया एडजेक्टिव, विशेषण। तो यहां पर राउंड क्या है, नाउन का काम कर रहा है। कृपया अपने ओठों को गोल करें, Please round your lips, यहां पर round वर्ब का काम कर रहा है, गोल करना वर्ब का काम कर रहा है। तो पार्ट ऑफ स्पीच हम लोग देख रहे हैं round का। क्या आप गोल केक चाहते हैं या चौकोर? आप कैसा केक चाहते हैं, गोल चाहिए या चौकोर चाहिए? Do you want a round cake और स्क्वायर वन? यहां पर round एडजेक्टिव का काम कर रहा है, देखिए एडजेक्टिव का काम कर रहा है यहां पर round. मैं इसको ये थोड़ा हटा देता हूं, कंफ्यूज कर रहा है ये आपको। तो round यहां पर क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया जो केक की विशेषता बता रहा है, गोल केक। क्या आपको चकोर केक चाहिए, कैसा केक चाहिए बताइए। पुल टूटा हुआ था इसलिए हमें घूमकर जाना पड़ा। अब देखते हैं, the bridge was broken so we had to go round. Go round, यहां पर round एडवर्ब का काम कर रहा है, क्रिया विशेषण का काम कर रहा है। क्रिया विशेषण एडवर्ब का मतलब होता है जो किसी वर्ब को क्वालिफाई करता है, जो किसी एडजेक्टिव को क्वालिफाई करता है। तो वो कैसे बोल रहे हैं, हम घूम के जाएंगे। उसके जाने का तरीका क्या रहेगा, घूमकर जाना, क्योंकि ब्रिज टूटा हुआ है तो हम लोग घूम के जाएंगे। तो ये यहां पर round जो है वो एडवर्ब का काम कर रहा है। जैसे I walk slowly, तो स्लोली जो है वो वॉक को क्वालिफाई कर रहा है। उसके चलने का तरीका क्या था, धीरे से। You are getting, adverb जो है वो स्लोली है। पार्ट ऑफ स्पीच में अगर डाउट होगा तो आप चाहें तो मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं या फिर अलग से वीडियो बना सकता हूं मैं आपको। आगे देखते हैं, अब बहुत ही मैंने छोटा सा टॉपिक जानबूझ के बनाया ताकि बोरिंग ना हो। Round and around are often use interchangeably. Round और around को अधिकतर हम लोग चेंज कर सकते हैं, दोनों में भारी अंतर नहीं है। अब क्या अंतर है हम लोग डिस्कस करेंगे। लोग चिल्ला रहे थे और इधर उधर भाग रहे थे, है ना, तो people were shouting and running round भी कह सकते हैं, around भी कह सकते हैं। तो round around कभी कभी इंटरचेंज हो सकते हैं, बदल सकते हैं। कोई जरूरी नहीं कि आप round ही लगाओ, around भी लगा सकते हो कुछ जगह पर, हमेशा नहीं। उस पर मैंने जो बताया वहां तो round ही आना है, है कि नहीं। आगे देखते हैं, round is generally regarded as informal और नॉन स्टैंडर्ड। तो जो round है ना वो थोड़ा सा फॉर्मल, इनफॉर्मल माना जाता है, इनफॉर्मल या फिर नॉन स्टैंडर्ड माना जाता है। यानी कुल मिलाकर वो कह रहा है कि around ज्यादा अच्छा है। इस सेंटेंस में आप round से काम चला सकते हैं, लेकिन around बोलेंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि around जो है, people were shouting and running around, चारों ओर भाग रहे थे, चिल्ला रहे थे, इधर उधर जा रहे थे, around ज्यादा अच्छा लगेगा, वो स्टैंडर्ड लगेगा। जबकि round नॉन स्टैंडर्ड, हालांकि लोग चला लेते, बोल लेते हैं, अमेरिकन English में round ही लोग लगाते हैं, बट around ज्यादा स्टैंडर्ड लगेगा, अच्छा लगेगा थोड़ा सा। ये वाली बात यहां पर क्लियर हो गई है। अब यहां बोल रहा है कि around can also mean approximately. अब around का मतलब अप्रोक्सीमेटली भी होता है, लगभग भी होता है। ये हम लोग पिछले वाले टॉपिक में पढ़ चुके हैं। कैसे? वह लगभग तीस साल की थी, लगभग तीस साल की, लगभग पांच बजे आऊंगा, लगभग दस बजे आऊंगा, वगैरह वगैरह, लगभग तीन दिन रुकूंगा। तो लगभग जब आपको कहना है तो आप वहां पर around लगा सकते हैं। वह लगभग तीस साल की थी, तो she was around thirty, about thirty, approximately thirty ना बोलते हम लोग around कह सकते हैं। और इसी around को देखकर शायद उनको मन हुआ होगा अजीत शर्मा को कि around, round और surround को पढ़ाया जाए, है कि नहीं।
उसके प्रेम प्रसंग की खबर पूरे कॉलेज में तेजी से फैल गई। उसका जो लव अफेयर था इसकी खबर पूरे कॉलेज में फैल गई। तो her affairs news travelled quickly around the college, college के चारों ओर फैल गई दोस्तों, चारों ओर, इधर उधर, इधर भी उधर भी उधर भी, हर जगह, लाइब्रेरी में, गार्डन में, एवरीवेयर। तो यहां पर around the college, college के चारों ओर के अर्थ में आ रहा है। Round refers to circular shape. अब मैं round around में थोड़ा सा अंतर बताता हूं कि round जो है वो सर्कुलर शेप की बात करेगा, गोल, गोल यानी around, round, मूवमेंट, गोल या मूवमेंट की बात करेगा ना। Around इंडिकेट्स, around जो है वो इंडिकेट करेगा सराउंडिंग, हमारे आसपास की जो सराउंडिंग है उसके बारे में बताएगा, समथिंग और बीइंग इन वेरियस डायरेक्शंस और लोकेशंस। हमें कहना है I will go around, मतलब मैं कहीं आसपास जाऊंगा, ये कह रहा है। ये एक माइनर डिफरेंस है दोनों में। अब हम लोग पढ़ते हैं surround, चारों ओर से घेरना या घिरा होना। ये वाला अधिकतर न्यूज़पेपर में आता है, आपने देखा होगा, I was surrounded by people, I was surrounded, uh, in traffic वगैरह वगैरह। तो बी ऑल around समवन और समथिंग, किसी के चारों ओर होना, किसी के चारों ओर से घिरा होना, किसी व्यक्ति के या किसी चीज के। स्कूल अपने बगीचों से घिरा हुआ है, स्कूल जो है अपने बगीचों से घिरा हुआ है, तो चारों ओर बगीचा, बीच में स्कूल है। तो the school is surrounded by its own garden. अब सराउंडेड बाय वाला वर्ड तो काफी कॉमन है, बहुत ज्यादा आपने सुना होगा। हमारे गांव के चारों ओर छोटी छोटी पहाड़ियां हैं, गांव बीच में आसपास पहाड़ियां हैं, गांव ये है आसपास पहाड़ियां हैं। तो small hills surround our village, ये प्रेजेंट सिंपल मैंने बना दिया, स्मॉल हिल्स को मैंने, अ, सब्जेक्ट माना, ये मेरा वर्ब हो गया, ठीक है। हमारा कॉलेज घने जंगल से घिरा हुआ था, हमारा जो कॉलेज था वो घने जंगल से घिरा हुआ था, यस बिल्कुल स्कूल के जैसे। Our college was surrounded by dense forest, आप डेंस वुड्स भी लिख सकते हैं, वुड एंड लकड़ी होता है, वुड में एस लग गया तो वो फॉरेस्ट बन जाएगा। तो मिस्टर अजीत, आप इसका, आप अलग-अलग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं हटते जाता हूं। ये अपना पहला स्क्रीनशॉट हो गया, ये लीजिएगा, ले लीजिएगा स्क्रीनशॉट, फिर बाद में आप पढ़ने के बाद में मुझे बताना। फिर ब्रिज से नीचे मैं आ जाता हूं, ये लीजिए, बस यहीं से चालू हुआ था ये, इसका दो बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, हाँ that's it. तो I am sure आपको सारी बातें क्लियर हो गई होगी। अब अगली बार जब भी आप सेंटेंस बनाएंगे तो round around की गलती नहीं करेंगे दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, बहुत सारे को शेयर करें और अपने डाउट पूछना बंद ना करें। इसके पहले मैंने जो पास्ट परफेक्ट और पास्ट सिंपल का जो डाउट मैंने क्लियर किया था, काफी मेहनत से वाला वीडियो मैंने बनाया था, उसका भी भरपूर प्यार मिला है आप लोगों का और मुझे उम्मीद है वो डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। ये मेरे स्टूडेंट अधिकतर पूछते हैं, मेरी क्लास में पूछते रहते हैं कि सर जो पास्ट सिंपल है और पास्ट परफेक्ट है, था दोनों में आता लेकिन समझ नहीं पाते कि कब पास्ट परफेक्ट लगाना, कब पास्ट सिंपल लगाना है। ये वाला, अ, वीडियो अगर आपने ना देखा तो फिर प्लीज जाके देख लीजिएगा।
तो दोस्तों मेरा एक और चैनल है, मैं आपसे बार-बार कहता हूं कि let's have a dream with Deepak, let's have a dream with Deepak. वहां पर मैं जनरली English से रिलेटेड मैं वीडियो अपलोड करता रहता हूं। कुछ कहानियां जो दिल को झकझोरती है, परेशान करती है, वो मैं, अ, बताते रहता हूं। तो वो भी जाके आप देख सकते हैं। मेरे इंस्टा में आ सकते हैं, मुझसे अगर आपको कांटेक्ट करना है तो Rainbow English Deepak करके इंस्टा है, वहाँ मैं आपको मिल जाऊँगा। वहाँ आप मुझे व्हाट्सअप, अ, मैसेज कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। हो सके तो इससे रिलेटेड एक सेंटेंस बना के बताइए ताकि मैं समझ जाऊं कि आपको आज का वीडियो कंफर्म हो गया, क्लियर हो गया है। मिलते हैं बहुत जल्द इसी प्रकार की नई कोशिश के साथ, नए प्रयोगों के साथ, आपके और मेरे डाउट के साथ। धन्यवाद, थैंक यू। बहुत जल्द मिलेंगे। आप प्लीज अपने डाउट पूछना बंद न करें। Thanks a lot.